कुछ करना है तो हटकर चल, थोड़ा दुनिया से बढ़कर चल। लीक पर तो सब चलते हैं, कभी इतिहास पलट कर चल। बिना लक्ष्य के मुकाम कैसा, बिना मेहनत के नाम कैसा। जब तक हासिल ना हो मंजिल तो राह में आराम कैसा। अर्जुन सा निशाना रख, अर्जुन सा निशाना रख, मन में ना कोई बहाना रख। लक्ष्य सामने है, बस उसी पे ठिकाना रख, बस उसी पे ठिकाना रख। अपने कर्मों से प्यार कर, अपनी सोच को साकार कर, अपनी सोच को साकार कर।
Very good evening dear aspirants, welcome to Adda247. This is your mentor Saurabh Singh and I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन भी ज़बरदस्त चल रही होगी। आज है बहुत बेहतरीन दिन क्योंकि आज आया है आरबीआई ग्रेड बी का ज़बरदस्त वैकेंसी और ये वैकेंसी पिछले तीन चार वर्षों के रेस्पेक्ट में अगर बात करें तो ज़बरदस्त वैकेंसी है। कह सकते हैं कि आप डबल के अप्रोक्सीमेटली वैकेंसी आई है इस बार। तो आज के इस क्लास में पूरी कंसंट्रेशन रहने वाली है Seating Arrangement के इर्द गिर्द, लेकिन उससे पहले बताऊंगा कि आरबीआई में इंपॉर्टेंस आरबीआई का क्या है और किस तरीके से वो सभी एस्पिरेंट जो एसबीआई और तमाम एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं अगर, तो वो कैसे आरबीआई को भी एस कर सकते हैं, मतलब क्वालिफाई कर सकते हैं। तो एक बार सब, सबसे पहला काम आपको ये करना है कि आपको इस सेशन को शेयर और लाइक करके बैठ जाना, नोटबुक पेन लेके बैठ जाइएगा, because बहुत सारी बातें होने वाली है यार, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है। तो पहला काम तो आपको जो यहाँ नजर आ रहा है इस पर भी ध्यान दीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये भी मतलब ये है आपका अड्डा का दंगल और बहुत जल्द शुरू होने वाला है, मतलब कि in the sense first of February को इसका पहला एपिसोड आने वाला है। आप में से बहुत सारे बच्चों ने ऑलरेडी इसको फिल किया होगा इसके फॉर्म को और अब वेट कर रहे हो कि सवाल आएगा तो कैसा आएगा। ठीक है, हाँ, okay. So I am just heading towards the तीन सौ बयालीस नहीं, तीन सौ बाईस है फिलहाल। मोहित वर्मा फिलहाल अभी तक तीन सौ बाईस वैकेंसी का हमें इन्फॉर्मेशन मिल चुका है। तो चलिए <clears throat> सबसे पहला बात ये वाला ध्यान रखिएगा कि जो भी बच्चे नए हैं उनका काम ये बनता है कि सब्सक्राइब कर लीजिएगा, because आप सब्सक्राइब करते हो आप तभी हम आपको हर दिन दिखाई देंगे यहाँ पे इस चैनल पे। अगर नए हैं आप तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि रेगुलरली आप इस तरह के प्रोडक्टिव सेशन से मिल पाएँ। जैसे आज Seating Arrangement उन सभी बच्चों के लिए बहुत बेहतरीन होने वाला है जो कि फ्रेशर हैं, जो इस साल ग्रेजुएट हुए हैं, जिनके रिजल्ट्स लेट से आए हैं। अब वो सोच रहे हैं यार कौन सा एग्जाम दिया जाए। तो अभी मैंने आपको I think दो चार दिन पहले ही बोला था कि आरबीआई की वैकेंसी जस्ट इस जनवरी के लास्ट से पहले पहुंच जाएगी आप तक, मतलब पच्चीस के आसपास में बोला था और पच्चीस को ही आपके पास नोटिफिकेशन आई है। तो बिल्कुल इसी तरीके से मैं बता रहा हूँ आपको, मार्च के एंड में आपको दिखाई देगी sbi clerk की वैकेंसी। मार्च के एंड में we are expecting SBI clerk 2021 की वैकेंसी। तो अभी से तैयार रहना है। और ये जो सेशन आज डिस्कस करने वाले Seating Arrangement, इसका जो ये जो ये जो चैप्टर होगा, इसका जो डिस्कशन होगा, कहीं ना कहीं ये प्लिंथ होगा, एक फाउंडेशन तैयार होगा, जो कि आने वाले समय में आप जब Seating Arrangement और पजल से खेल रहे होंगे, उसका कहीं ना कहीं आज हम फाउंडेशन अपना देखने वाले हैं। ठीक है, तो I think आपने सब्सक्राइब कर लिया होगा और बेल आइकन भी दबा ही दिया होगा, है ना। मतलब उसको भी वही करना है, टच कर देना है, दबाने का मतलब क्या है। और ये है आज का मोटिवेशनल कोट। आप कहेंगे मास्टर पागल हो गया है, इसमें कुछ लिखा हुआ है ही नहीं, लेकिन असली में ये बहुत बड़ा चीज़ है। मतलब ये जो आपको दिख रहा है फिलहाल, ये बहुत अपने आप में बहुत बड़ा मोटिवेशन है। और मोटिवेशन ये है इसमें कि मैं बस यही चाहता हूँ कि आप फिलहाल कहीं भी हों, लेकिन आपकी जो ग्रोथ है वो ग्रेजुअल होनी चाहिए, that must be gradual. और ये जो आपको दिख रहा है यहाँ पे ये फिगर, ये इससे बस यही दिखाया जा रहा है कि आप किसी भी सेक्टर में हो, कहीं भी हो, कुछ भी कर रहे हो, आप आप एज ए स्टूडेंट हैं तो आपको बस यही देखना है कि आपकी जो ग्रोथ है वो ग्रेजुअली, एक्सपोनेंशियली इस तरीके से ग्रो कर रही है, नहीं कर रही है। अगर कर रही है तो फिर आप सही दिशा में जा रहे हैं। हो सकता है सक्सेस आपको चुटकियों में ना मिले, लेकिन कहीं ना कहीं रास्ते में है, मिलने वाली है। इस बात से बस यही मुझे जाहिर करना है। और यहीं से मैं चर्चा करूंगा आरबीआई के बारे में थोड़ी सी, फिर बात करूंगा Seating Arrangement की। हो सकता है कुछ स्टूडेंट जो तैयारी कर रहे होंगे, हो सकता है वो भी इस जगह पे हों, कुछ स्टूडेंट अपने आप को यहाँ फील कर रहे होंगे तैयारी में, कुछ स्टूडेंट यहाँ पे होंगे, कुछ स्टूडेंट लगभग क्वालिफाई करने के अप्रॉक्सीमेटली दो चार नंबर में घट रहे होंगे, कुछ एग्जाम्स में फेल हुए होंगे, और कुछ लोग आराम से क्वालिफाई भी कर लिए होंगे। अब इस सेशन को देखने वाले बच्चे, जाहिर सी बात है, हो सकता है अभी सिलेक्शन ना मिला हो, लेकिन इन सब में से कहीं ना कहीं रास्ते पे होंगे। आरबीआई की वैकेंसी क्या है, किस तरीके से, बताता हूं मैं आपको शॉर्टकट में। देखो, आरबीआई हर साल लगभग आप कह सकते हैं कि दो, दो सौ से कम नंबर ऑफ वैकेंसीज जाहिर किया करती थी अब तक। मतलब 2019 की वैकेंसी अगर देखी जाए तो वहां पे उसका नंबर ऑफ वैकेंसी था 199, मतलब 199 ओवरऑल वैकेंसी था आरबीआई ग्रेड बी का 2019 में, जो कि अब 20 और 21 कह सकते हैं आप, मिला के आप कह लीजिए या फिर जो भी कह लीजिए, यहाँ पे वैकेंसी जो है वो है 322। तो मतलब 199 के रेस्पेक्ट में, 199 के रेस्पेक्ट में 322 is a huge vacancy. You can say it is approximately double of the normal vacancies, because उससे पहले 18 की बात करें तो 170s में, उससे पहले देखा है तो 160s में ऐसे वैकेंसीज रहा करती हैं आरबीआई ग्रेड बी की। और जो कट ऑफ की अगर बात करें तो मैं कुछ देर पहले एक सेशन लेके आया था और अभी आज भी मैं 8:30 में एक सेशन लेके आने वाला हूँ, इसमें डिस्कस करने वाला हूँ आरबीआई की तैयारी कैसे की जाए, मतलब कि किस तरीके से आप नॉर्मल जो अभी तक आप बाकी sbi po या IBPS PO को तैयार कर रहे हैं, उस बीच में आरबीआई का वैकेंसी सामने आते ही या फिर कुछ पिछले एग्जाम्स में फेलियर हासिल होने के बाद अब यहाँ से क्या एक डेढ़ महीने के अंदर हम उस तैयारी को पूरा कर सकते हैं, क्या आरबीआई का एग्जाम दिया जा सकता है। मैं आपको हल्का हिंट अभी दे रहा हूँ, बाकी 8:30 में प्रॉपर्ली आके एक्सप्लेन करूंगा कैसे आपको जीए और कैसे reasoning आपका सबसे बड़ा स्तंभ हो सकता है, सबसे बड़ा सेगमेंट हो सकता है आरबीआई एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए। अब इस आरबीआई के एग्जाम में सिलेबस की अगर बात करें, छोटा सा मैं यहाँ लिख रहा हूँ आपको, तो दो सेगमेंट है जो सबसे महत्वपूर्ण है, वो है जीए और reasoning. क्यों है? Because ये वो एग्जामिनेशन है जहां पे क्वांट की अगर स्कोर की बात करें तो क्वांट में आपके पास सिर्फ 30 क्वेश्चन मिलते हैं और 30 मार्क्स मिलेंगे। इंग्लिश की बात करें तो यहाँ पे भी ये भी आपके पास 30 क्वेश्चन 30 मार्क्स ओनली। लेकिन जैसे ही मैं reasoning की बात करता हूँ, यहाँ पे ये 60 क्वेश्चन 60 मार्क्स।
और जैसे मैं जीए की बात करता हूँ तो यहाँ पे ये आपके पास 80 क्वेश्चन 80 मार्क्स, तो ये आपके पास सिनेरियो है। यहाँ से अकेले सिर्फ जीए और reasoning के दम पे आप चाहें तो बहुत आगे निकल सकते हैं, क्योंकि ये दोनों सब्जेक्ट जो ऐसे सब्जेक्ट हैं यहाँ पे क्वांट और आपकी जो इंग्लिश है, यहाँ पे 30-30 मार्क्स है। और मेरा स्ट्रेटेजी, सिंपल स्ट्रेटेजी ये होता है, जो बच्चे ल-, मुझसे लगातार जुड़े हुए हैं इस सेशन में, मैं उनको क्या गाइड करना चाह रहा हूँ यहाँ से, क्या एक छोटा सा मंत्र देना चाह रहा हूँ। क्या मंत्र है यहाँ पे कि यहाँ पे आपके पास 140 मार्क्स है। कट ऑफ जो जाया करती है आरबीआई की, वो पिछले साल एक, 122 गई थी, उससे पिछले साल गई थी 116.5। अब समझिएगा इस बात को, 122 अगर पिछले साल गई है तो कहीं ना कहीं वैकेंसी भी कम थी, 199 वैकेंसी थी, उसके रेस्पेक्टिव वैकेंसी अगर ग्रो हुई है इस साल, अगर वैकेंसी ग्रो हुई है तो कहीं ना कहीं इस बार कट ऑफ हम एक्सपेक्ट करते हैं 5-7 नंबर तो जरूर घट सकता है। मतलब 115 भी अगर कट ऑफ एक्सपेक्ट करते हैं फेज 1 का, तो कहीं ना कहीं आपके पास इस 60 और 80 मिला के 140 नंबर जो है, यहाँ से अगर आप 100 मार्क्स के आसपास पहुंचते हैं, 95 100 नंबर अगर यहाँ लेके आ जाते हैं, बिकॉज 80 नंबर आपके पास कहाँ पे है, जीएम है, जो कि बहुत अच्छा सेगमेंट है। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि करंट अफेयर्स को प्री के बाद और मेंस के बीच में मत पढ़ो, उस वक्त सिर्फ कैप्सूल का इस्तेमाल करके वहाँ पर रिविजन करो। लेकिन उससे पहले हमेशा लगातार जो भी बच्चा कंसिस्टेंटली जीए पढ़ता आ रहा है, करंट अफेयर्स पढ़ता आ रहा है, सुबह 7 बजे इतना बेहतरीन शो होता है, लगातार कंसिस्टेंटली चलता है वो शो, उस शो से अपना नोटबुक तैयार करो, अपना करंट अफेयर्स का एक नोटबुक हो। Reasoning क्लास में हमेशा लेता ही रहता हूँ, सेवन पी एम पे लगातार मिलता रहता हूँ, आपको डिस्कस करता हूँ, हर एक टॉपिक डिस्कस करता रहता हूँ। तो यहाँ पे आपके पास 100 मार्क्स यहाँ से ग्रैब करना है, और यहाँ से आपके पास 60 में से अगर आप 30 नंबर भी ग्रैब करते हैं तो सोचिए कितना पहुंच गए आप, 130। तो पिछले बार कट ऑफ से 8 नंबर ज़्यादा ही है, जबकि हम इस 130 से अगर 5-10 नंबर का और भी नुकसान होता है आपको, तो भी आप इंडिविजुअल आपका सेक्शन कट ऑफ तो आप क्वालिफाई कर ही रहे हैं, साथ ही साथ आप कहीं ना कहीं पूरा का पूरा ओवरऑल कट ऑफ भी क्वालिफाई कर रहे हैं। तो ये आपका सिलेबस है फेज 1 का। सबसे पहले फेज 1 देखना, बिकॉज सबसे ज़्यादा कॉम्पिटिशन कहीं होता है तो फेज 1 में होता है। ठीक है, I hope you are getting the idea. Now I can read your some of your comments कि क्या चीज़ें हैं। तो आरबीआई बहुत बड़ा भौकाल नहीं है, ध्यान रखना, ठीक है ना। तो आरबीआई बहुत बड़ा भौकाल नहीं है। होता यह है कि अमूमन लोग आरबीआई के नाम से डर जाते हैं कि यार आरबीआई है यार, मतलब कुछ ज़्यादा ही कठिन सवाल होता होगा। ऐसा नहीं है। सबसे पहली बात कि ये दो सेगमेंट बार बार आपको रियलाइज कराना चाहता हूँ कि reasoning और जीए यहाँ से 80 और 60 140 नंबर है, कट ऑफ 120 के आसपास हुआ करता है, 115 के आसपास हुआ करता है, 110 के आसपास हुआ करता है, 100 के आसपास हुआ करता है। लेकिन 100 यहाँ पे 140 नंबर है, मैं कह रहा हूँ 100 नंबर लाओ ना यार यहाँ से, बिकॉज 80 है, 80 में 60 और 60 में आपके पास reasoning जो 60 है उसमें 40 लेके आओ, आपका 60 और 40 आपका 100 हो चुका है। वहाँ से आप 10 नंबर और भी गिर रहे हो, मतलब 90 मान लेते हैं हम यहाँ से कि 90 मार्क्स आपके पास आ रहे हैं, लेकिन आपके पास 30 नंबर जो वहाँ लेके आ रहे हो आप क्वांट और आपका इंग्लिश मिला के 60 में से 30 नंबर नहीं ला सकते, आराम से आ सकता है। तो 90 plus 30 is equal to again you are having 120, 120 marks and that is of course I think overall marks is very good and I think उसके बाद आप क्वालिफाई कर सकते हो आराम से आरबीआई ग्रेड बी। तो ये आज ही नोटिफिकेशन आई है, आराम से जो लोग एलिजिबल है। अब एलिजिबिलिटी की बात यहाँ पे हल्का सा बताता हूँ, फिर चलता हूँ Seating Arrangement की तरफ।
अब यहाँ पे एक ट्विस्ट है, बिकॉज आरबीआई है, you can say bankers bank कह सकते हैं आप उसे, मतलब कुल मिला के सबका, सब बेहतर, अगर बैंकिंग सेक्टर की सबसे बेहतरीन एग्जाम की बात करें, सबसे अच्छा जॉब पोस्ट की बात करें तो आरबीआई है। तो कुछ ना कुछ तो ट्विस्ट होगा यहाँ पे, एक हल्का ट्विस्ट है ये कि आपके ग्रेजुएशन में, आपके एकेडमिक्स में, मतलब कह सकते हैं आप कि आपकी अगर मैं टेंथ की बात करूं, आपके ट्वेल्थ की बात करूं, आपके ग्रेजुएशन की बात करूं, you must have sixty percent, sixty percent, sixty percent throughout your academics. If you are having throughout marks as sixty percent in your academics, that means you are going to you are going to fill this form of RBI grade B, and then only you can go for uh, this examination. That's it, simple. बहुत आराम है, दो तीन पहलू है बस यहाँ पे। If you are having sixty percent, not sixty, this is sixty percent. If you have sixty percent marks in graduation, twelfth and tenth, you are going to, you are eligible to apply for the examination. And again आपको बता दूं मैं, यहाँ पे जो मार्क्स, यहाँ पे जो वैकेंसी है वो कहीं ना कहीं दो गुना के आसपास है हर साल के रेस्पेक्ट में। ये सब्जेक्ट है फेज वन का, फेज टू काफ़ी ईजी होता है, डिस्क्रिप्टिव है, जो भी मेन कॉम्पिटिशन है यहाँ पे है, ठीक है। चलिए, हाँ, आरबीआई असिस्टेंट भी वी आर एक्सपेक्टिंग, बट अभी नहीं, अभी फिलहाल आरबीआई ग्रेड बी है, लड़ाई करो। इसके अलाउंसेस, इसके जो फैसिलिटीज़ हैं आरबीआई की क्या है, पर्क्स, पैकेज क्या क्या है, इस पे लेके आऊँगा। सो मैं वेंसडे को, वेंसडे को बताऊंगा आपको कि आरबीआई की जो जॉब है वो जॉब पोस्ट कितनी बेहतरीन है, कितनी रॉयल जॉब है, क्या क्या इसमें फैसिलिटीज़ हैं, उस पर बात करने वाला हूँ, ठीक है। चलिए <clears throat> अब मैं इससे आगे बात करता हूँ, अपने इस सेशन पे आता हूँ वापस। और इस आरबीआई के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, ऑफकोर्स आरबीआई के लिए बीच में क्लास तो लेके आऊंगा ही, आरबीआई के लिए ये बैच आपके पास आ चुकी है। ऑफकोर्स ये बैच पहले से ही प्लान थी, हम लोग जानते थे कि भाई आने वाला है बैच, तो एग्जामिनेशन आने वाला है, वैकेंसीज आने वाली है, हम लोग पास इन्फॉर्मेशन था। मैंने आपको लगातार तीन चार पिछले क्लास में बोलता आया हूँ मैं आपको, आरबीआई आने वाला है, आरबीआई। तो ऑफकोर्स ट्वेंटी फिफ्थ को आरबीआई आ चुका है, ट्वेंटी नाइन से आपकी क्लास शुरू होने वाली है। तो बिना समय गवाए इस बैच में एनरोल कीजिएगा, बिकॉज एकदम बिल्कुल टू द पॉइंट बैच है, फेज वन फेज टू दोनों को मिला के यहाँ पे बैच है। तो फेज वन फिलहाल सबसे बड़ा टारगेट होगा, ऑफकोर्स टीम आपके सामने है, और बैच का जो टाइम होगा वन पी एम से एट पी एम है, बीच में ब्रेक काफ़ी है, आपके पास टेंशन मत लीजिएगा, ये नहीं कि लगातार सात घंटा पढ़ा रहे हैं, बहुत ज़्यादा पढ़ाता है ये लोग, ऐसा टेंशन मत लेना, पढ़ाएंगे उतना ही जितना आवश्यकता होगा, है ना। चलिए, सो <clears throat> अभी तक लाइक वाइक की संख्या बहुत कम है, फीस भरो बे, फीस भरो जल्दी से फटाफट। क्लास की फीस क्या है, लाइक वाइक करना है ना, लाइक वाइक करो, शेयर वेयर करो और बैठ जाओ। अब शुरू करते हैं Seating Arrangement की कॉन्सेप्ट की बात करना शुरू करते हैं। उससे पहले चलते हैं सेशन समरी की तरफ। सेशन में क्या क्या डिस्कस होने वाला है इस पे बात कर लेते हैं। सबसे पहले आप ध्यान रखिएगा, आज के सेशन में जो महत्वपूर्ण बिंदु है या फिर महत्वपूर्ण सेगमेंट है वो क्या है, basic concept and approach of seating arrangement. And then after after the discussion of basic concept and approach we will jump towards the questions. Directly question पे जंप नहीं करेंगे, Basic Concept के साथ मूव करेंगे, ठीक है। आइए, कोई बात नहीं, क्लासिंग एलेक्स कह रहे हैं सर मेरा एक परसेंट शुरू गया, कोई इशू नहीं है यार। चैंपियन 3.0 कब स्टार्ट होगा? चैंपियन 3.0 भी आई थिंक 28 से शुरू होने वाला है, आज क्या है 25 है, तो आई थिंक 28 से आपकी क्लास शुरू हो जाएगी चैंपियन 3.0 में, ठीक है।
जैब कैब आरबीआई।
हम्म हम्म ठीक है, <clears throat> चलिए, तो जिनका ग्रेजुएशन नहीं हुआ है वो वेट करें यार, कोई दिक्कत नहीं, फिर से आरबीआई आएगी अगले साल, आप ग्रेजुएट तो हो जाइए, लेकिन अभी से तैयारी में अपने कोई कमी नहीं होनी चाहिए। आप पेपर एनालिसिस करते रहा कीजिए, प्रीवियस ईयर में पहले व पिछले वर्षों में क्या हुआ है। जब आपका अधिकतम समय जिस काम के इर्द गिर्द घूमता है आप उसमें अच्छा रहते हैं, सिंपल सी बात है भाई। जो काम आप कर रहे हैं उसके इर्द गिर्द अगर आपका अधिकतम समय गुजर रहा है मतलब आप अच्छा कर रहे वाले हैं उसमें, तो टेंशन मत लीजिए, लगे रहिए उसमें, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए, now I talk about the topic that is seating arrangement. Basic concept पर बात शुरू करते हैं। बेसिक्स क्या है Seating Arrangement का, क्योंकि Seating Arrangement अपने आप में ना ही सिर्फ बैंक की एग्जामिनेशन में बल्कि जितने ही मैनेजमेंट की एग्जामिनेशंस हैं, मैं कैट से लेके तमाम एग्जाम्स की बात करूं, चाहे वो कैट हो, स्नैप हो, सीमैट हो, आईएफटी हो, कुछ भी हो, एवरीवेयर बैंकिंग सेक्टर के तमाम एग्जाम्स में हर जगह मतलब एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव सेगमेंट होता है Seating Arrangement. अब, अब बच्चा जो भी, अ, 2021 में अपने बैंक के एग्जामिनेशंस को, अ, टारगेट कर रहा है कि यार मुझे बैंक क्वालिफाई करना है या फिर मेरे बैच में ही पढ़ना है, तो जो मेरे बैच में पढ़ना भी चाह रहा है आगे आके, जैसे जो चैंपियन 3.0 स्टार्ट होने वाले उस बैच में आप ज्वाइन भी करना चाहते हैं, तो मैं उन सभी से रिक्वेस्ट करूंगा यार इस क्लास को देखो तो ज़्यादा मजा आएगा बैच में, क्योंकि मैं चाहता हूं कि बेसिक्स बहुत क्लियर रहे आपकी, और बेसिक्स से बात शुरू करने वाला हूं। Seating Arrangement मतलब कि बैठक व्यवस्था। होगा क्या यहाँ पे आपके सामने ये चैप्टर सबसे पहले आता किस सेगमेंट ऑफ Reasoning के अंदर आता है। मैं कहूंगा देखो ये सेगमेंट जो है ना, ये वर्बल Reasoning कहते हैं इसे। क्या कहते हैं? Verbal reasoning. Verbal reasoning that means कि you will be provided with some passage, passage that comprises of clues. आपके सामने कुछ पैसेज होंगे, उस पैसेज में कुछ क्लू होंगे और पैसेज के अंदर जो क्लू है उससे आपको अरेंजमेंट करनी है। लेकिन वो क्लू प्रेजेंटेशन, जो क्लू की जो प्रेजेंटेशन होगी वो बहुत ही अच्छे अच्छे लेवल पे हो सकती है अलग-अलग सेगमेंट ऑफ एग्जामिनेशंस में। जैसे मैं पीओ की बात करूं तो पीओ के प्री में जो लेवल रहेगा क्लू के प्रेजेंटेशन की, ऑफकोर्स सवाल का जो फ्रेम रहेगा वो तो लगभग बराबर ही रहता है प्री मेंस में, लेकिन the presentation of clue will be different in pre and mains examination. So you need to take care, you need to take care of the basics of this particular topic and any further topic, then only you can ace that topic at the end, है ना, तभी आप उसको बेहतर कर सकते हैं। ठीक है, आदित्य कुमार का बर्थडे है, बिल्कुल हैप्पी बर्थडे आदित्य कुमार। चलिए आशीर्वाद, अगला बर्थडे बैंक में मनाएं आप, ठीक है। चलिए <laughs> सो Basic Concept के बारे में क्या बात करनी है यहाँ पे कि Seating Arrangement का सवाल का जो Basic Concept है वो ये है कि कहां से आखिर इसका बेस क्या है, मतलब कि ये किन किन, किन किन टाइप के स्ट्रक्चर्स पे डिपेंड कर सकता है, what are the different variety of questions, यहां से बात शुरू करते हैं। So in basic concept, we'll try to divide this, uh, the concept of seating arrangement to two, in two parts. First one would be Questions based on bounded body and second one is known as question based on linear bodies. बाकी वैसे अगर अभी के जमाने की बात करें, जो अभी 2021 में चल रहे हैं, हम लोग 20 में 21 में जब घूम रहे हैं, अभी के स्तर पे जो सवाल की बात करें तो ऑफकोर्स बहुत सारे रिसर्च होते हैं, लेकिन वो रिसर्च अमूमन मेंस में होते हैं। तो पहले हम यहाँ प्री की बात कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ बात करते हैं, यहाँ पे हम लोग बात करते हैं the question based on bounded bodies. तो यहाँ पे सबसे बाउंडेड लिखता हूँ, बाउंडेड बॉडीज। बाउंडेड बॉडी का मतलब क्या बोलने वाला हूं मैं यहाँ पे, बाउंडेड बॉडी का से मतलब क्या है मेरा, वैसे बॉडीज जो घिरे हुए हैं, चाहे वो सर्कल है, स्क्वायर है, रेक्टेंगल है, ट्रायंगल है, रोम्बस है, मतलब ऐसे पेंटागन, हेक्सागन, कुछ भी हो सकता है, ठीक है ना। रोम्बस नहीं होता अमूमन, लेकिन मतलब वो तो फ्लो फ्लो में आया, लेकिन कहने का मतलब है कि सर्कल, स्क्वायर, रेक्टेंगल, बाउंडेड में ट्रायंगल है आपका, पेंटागन है, हेक्सागन है, ये सब चीजें आती हैं आजकल। नेक्स्ट वन, सेकंड सेगमेंट आपका जो है उसको कहते हैं लीनियर बॉडीज। तो question based on linear bodies, ठीक है ना, question based on linear bodies and question based on bounded bodies. Now I will just write down the examples of this things, क्या क्या इसके अंदर आएंगे। तो सर्कल आ सकता है, सर्कल आ सकता है क्या, सर्कल तो सबसे कोर चीज इसका है, सर्कल है, स्क्वायर है, ठीक है, रेक्टेंगल है, ठीक है, ट्रायंगल है, then after you can go for pentagon, you can go for hexagon as well, etcetera. So these are the things, these are the part of uh, you can say question जो आज के इनोवेशन वाले दुनिया में कहीं ना कहीं सवाल में इनोवेशन चल रहा है, और वो इस तमाम पहलू पे आपको ध्यान रखना पड़ेगा। Not only the question based on circle, लेकिन जितना बेहतरीन आप सर्कल में होते हैं उतना ही बेहतर आप फिर आगे काम कर पाते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप सर्कल बेस्ड क्वेश्चन को, बिकॉज सबसे अधिकतम जो क्वेश्चन आपको मिलेंगे प्रैक्टिस करने के लिए डिफरेंट सोर्सेस पे, वो भी सर्कल वाले मिलेंगे। तो पहली बात तो यह है कि जितना स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग पकड़ आपका सर्कल वाले क्वेश्चन पे होने वाला है, उतना ही आपका बेहतरीन आपका आगे काम करने वाला हो, ठीक है ना। मतलब उतना ही मतलब स्ट्रॉन्ग रहेंगे आप, पेंटागन भी समझ में आएगा आपको, स्क्वायर भी समझ में आएगा, रेक्टेंगल भी समझ में आएगा, हेक्सागन, ट्रायंगल एक्सेट्रा जो भी बना दिया जाए आप सब पकड़ लेंगे। लेकिन मसला यह है कि सर्कल को जितना स्ट्रांगली आप पकड़ेंगे उतना ही बेहतर बाकी सब होगा। बात करते हैं दूसरे सेगमेंट की। लीनियर सेगमेंट में क्या सिचुएशन है हमारे पास। लीनियर के सेगमेंट में अगर बात करें तो यहाँ पे स्ट्रेट लाइन, बहुत ही सिंपली यहाँ पे स्ट्रेट लाइन मिलेगा आपको एंड पैरेलल लाइन। वैसे अगर बात कहूं मैं सीरियसली अगर बात कहूं तो पैरेलल लाइन के अलावा भी यहाँ पे आ, आपको मिलता है आजकल थ्री थ्री स्ट्रेट लाइन या four two two pair of parallel line, है ना। मतलब दो आज सिंगल, ये स्ट्रेट लाइन मतलब सिंगल लाइन, ये डबल लाइन, ये ट्रिपल लाइन, फोर लाइन आजकल सब आ रहा है। लेकिन जो ट्रिपल लाइन है, ट्रिपल स्ट्रेट लाइन या four straight line, those those are coming under the mains examination of SBI PO और you can say IBPS PO. वहां हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं तीन लाइन वाला सवाल या फिर चार स्ट्रेट लाइन वाला सवाल, है ना, मतलब पैरेलल लाइन के ऊपर तीन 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 लाइन हो गया वो चीजें। लेकिन फिलहाल हम यहीं पे रखते हैं बात को, अदरवाइज मैं अगर बात करूँ यहाँ पे थ्री थ्री स्ट्रेट लाइन कह सकते हैं आप यहाँ पे, ठीक है ना, three parallel row, parallel line, and you can say uh, four parallel line, ऐसा भी कर सकते हैं। These are the types of question. So variety of question यहां तक पहुंच चुका है, समझ रहे हैं, बहुत दूर तक पहुंच चुका है, इनोवेशन का दुनिया है, लेकिन वहां तक पहुंचने के लिए आपको बेसिक्स स्ट्रांग रखना पड़ेगा, उस बेसिक पे काम शुरू कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। आइए ना, what are the things जहां पे हमें ध्यान रखना चाहिए। प्रकाश चौहान आपने कुछ कमेंट किया sir, hello sir, help me sir, मैंने आपकी क्लास भी ऑनलाइन परचेज की है और शांतनु सर की भी। आज की शांतनु सर की लाइव क्लास में दिख नहीं पाया अड्डा के ऐप पे लाइव। अच्छा, आज शांतनु सर की क्लास नहीं है, शांतनु सर की तबीयत ठीक नहीं है, he is on leave today, इसलिए आपको क्लास नजर नहीं आई होगी, ठीक है ना, उनके सारे क्लास ऑफ है आज, ठीक है। चलिए, I hope you got your query resolved, ठीक है प्रकाश, ठीक है। चलिए, सुमित कह रहे हैं सर इस बार Seating Arrangement आप जल्दी पढ़ा रहे हैं, 2020 में आपने लास्ट में पढ़ाया था। अच्छा ऐसा है क्या? नहीं, 2020 में मैंने मई में पढ़ाया था आपको Seating Arrangement यूट्यूब पे, है ना, मुझे लगता है मई जून में मैंने पढ़ाया है आपको Seating Arrangement, हाँ मई में पढ़ाया था मुझे लगता है Seating Arrangement आपको मैं यूट्यूब पे भी 2020 में। तो इस बार थोड़ा जल्दी पढ़ा रहे हैं ऑफकोर्स, बिकॉज इस बार सिलेक्शन ज़्यादा चाहिए अपने को, तो पहले सिटिंग में पढ़ा दे रहे हैं, ठीक है। आप लोग का डिमांड था, आप लोग का ही डिमांड था सिटिंग जल्दी स्टार्ट कर दीजिएगा, तो मैंने सिलॉगिज्म इनइक्वलिटी कराने के बाद आपको सिटिंग स्टार्ट कर दिया। कोई इशू नहीं, आगे बढ़ते हैं। Now what are the key points where we should be very much clear, कौन कौन से वो की पॉइंट्स हैं, कहाँ कहाँ पे ध्यान रखना है हम लोगों को, ठीक है ना, उसकी बात करते हैं। सो सॉरी, हाँ देखो, सबसे पहले तो यहाँ पे आता सबसे पहला बिंदु, सबसे पहला पॉइंट, चूंकि एक एक जो पहलू है Seating Arrangement और पजल को जो अलग अलग कर देता है, वो पहलू है डायरेक्शन का। अगर आप कभी गौर करते होंगे तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि सर पजल ज्यादा कठिन होता है, मतलब अधिकतम लोग आपको यही कहते हुए मिलेंगे कि पजल्स ज्यादा कठिन होता है, लेकिन मैं हमेशा ये बात कहता हूं आपसे कि Seating Arrangement ज्यादा कठिन होता है। आप कहेंगे क्यों, ये मास्टर पागल है, ये बैल बुद्धि है, ऐसा नहीं, सुनिएगा क्यों। मैं हमेशा इस बात का वजह भी देता हूं और वजह देता हूं सिंपल सा डायरेक्शन का। दोनों ही जो चैप्टर है, चाहे मैं Seating Arrangement की बात करूं या मैं पजल्स की बात करूं, दोनों ही चैप्टर कैसे हैं, दोनों में ही एक सेट ऑफ पैसेज होता है, दोनों में ही अरेंजमेंट करना होता है, चाहे वो Seating Arrangement हो या फिर पजल हो। दोनों जगह हमें क्या करना है भाई, हमें करना है यहाँ पे अरेंजमेंट्स। हमें इस, जब हम Seating Arrangement की बात करते हैं तो यहाँ पे कुछ खास मैथमेटिकल बॉडीज के इनसाइड या उसके अराउंड हमें लोगों को मतलब कि अरेंज करना होता है, है ना, मतलब उनके अराउंड, मैथमेटिकल बॉडीज के अराउंड, चाहे वो सर्कल हो या स्ट्रेट लाइन हो या कुछ भी हो। लेकिन जैसे ही हम बात करते हैं इधर हम पजल्स की बात करते हैं तो वहां पे एक चार्ट हमारे पास बनता है, चाहे वो कोई भी फॉर्म हो, चाहे वो डे बेस्ड पजल हो या फिर वो फ्लोर बेस्ड हो या फिर एक क्लासिफिकेशन पजल का पार्ट हो, वहां पे हमारे पास एक चार्ट के अंदर हम चीजों को फिल करते हैं।
मसला यह है कि जब हम अरेंजमेंट करने जाते हैं तो वहां पे हमारे पास जो क्लू की प्रेजेंटेशन होती है वो इस तरीके से होती है कि A is sitting third to the right of B, मतलब कि ए जो है वो बी के दाहिने तीसरे स्थान पे है, मतलब कि ए की जो डिपेंडेंसी है वो बी पर है, वो उसके राइट और लेफ्ट पे डिपेंड कर रही है। तो यहां पे डायरेक्शन के साथ क्लू होंगे, और जब हम पजल्स की बात करेंगे तो वहां पे हमारे पास डायरेक्शन के बिना क्लू होंगे। बस ये डिफरेंस बड़ा सा है। हमें यहां भी एलिमेंट्स को प्लेस करना है, वहां भी एलिमेंट को प्लेस करना है। वहां के क्लू में सबसे इंपॉर्टेंट क्लू जो होता है वो ये होता है कि when they are saying, they use to say, mostly वहां पे कहते हैं कि there are three floors gap between A and B, या फिर B is three floor away from A, ऐसा करके, या, या B is three floor above from A. यहां पे बच्चे कंफ्यूज होते हैं वहां पे। तो जब बोलता है वहां पे, चलिए पजल्स की बात करूंगा तो प्रॉपर्ली और भी डिफाइन करूंगा, अभी कंफ्यूज नहीं करने, करने का। अभी हम पार्टिकुलरली डिस्क्राइब करते हैं, डिस्कस करते हैं Seating Arrangement को। मैंने ऑलरेडी कह दिया आपको Seating Arrangement का मतलब क्या है भाई, डायरेक्शन के साथ क्लू, पजल्स का मतलब है डायरेक्शन के बिना क्लू। सिंपल, आगे बढ़ते हैं, ठीक है ना। ओके चलिए, अरे सर्टेन वाला मतलब कि अनसर्टेन वाला सबका बदला लेंगे यार, आओ ना, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो सबसे पहला पॉइंट जो आपको ध्यान रखना है वो है आपका direction. Always take care of direction very clearly. Most of the student used to stuck when they think about the direction in, uh, with respect to this topic of sitting arrangement. They used to get stuck. यार कैसे यहाँ पे जज करेंगे कि इसका लेफ्ट राइट कहाँ है, मतलब वहां पर अगर एक बार आपका लेफ्ट का राइट हुआ या राइट का लेफ्ट हुआ तो आप गए, धराशाही हो गए, आपके सवाल गलत होने वाले हैं। और ये चीजें प्रैक्टिस के दौरान भी हो सकती हैं, और अगर प्रैक्टिस में अच्छे से नहीं कर पाए, आप चीजों को नहीं समझ पाए Basic Concept, तो आपका कहीं ना कहीं कॉन्सेप्ट अगर आप वीक हैं तो कहीं ना कहीं एग्जामिनेशन सेंटर के अंदर भी हो जाएगी ये चीज। तो सबसे पहला चीज, सबसे अहम जो मुद्दा है वो है डायरेक्शन का। Always take care of direction very precisely, very clearly. And सबसे क्लियरली आप तभी किसी चीज को रख सकते हैं जब उसको आप डेली प्रैक्टिस कर सकते हैं। और डायरेक्शन का डेली प्रैक्टिस क्या है कि हम जब दुनिया में कहीं भी चलते हैं फिरते हैं, कहीं पूछा जाता है भाई साहब कि यहाँ से बताओ उस चौराहे तक जाना कैसे जाएंगे, तो आपको जब इन्फॉर्मेशन देता है सामने वाला कि भाई साहब आपको जब हेल्प करता है, गाइड करता है कि भाई यहाँ से राइट है ना फिर लेफ्ट लेना, तो आप खुद का राइट और खुद का लेफ्ट लेते हो। तो मैं बस यही चाहता हूं कि एंटी क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज वाला जो, जो एक, एक घिसा पिटा तरीका है जो लोग पढ़ाते हैं, जो बताते हैं लोग कि यार एंटी क्लॉकवाइज मतलब कि ऐसा हो गया, क्लॉकवाइज मतलब ऐसा हो गया, इसको याद कर लेना बेटा, है ना। अरे पापी इंसान, एक बात समझो, आज के सवाल का लेवल देखो पहले, और जो तरीके बता रहे हो वो 1990 का तरीका है, और जो तरीका एंटी क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज तरीका बुरा नहीं है, लेकिन वो आज के जमाने के हिसाब से नहीं है, बस ये बोलूंगा मैं। Because the question at that point of time, जो हम सन 2005 की बात कर रहे हैं, 2010 की बात कर रहे हैं, उस वक्त सवाल आते थे बउआ सवाल। उस वक्त सवाल में होता क्या था, सब लोग सेंटर देख रहा है, बहुत तामझाम किया तो सब लोग बाहर दिखा देगा। अरे भाई तब तो बड़ा इजी काम है ना कि आप एंटी क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज से डायरेक्शन निकाल लो। लेकिन जैसे ही हम बात करने लगते हैं मिक्स डायरेक्शन की, आज के सवालों की बात करते हैं, तो सबसे पहला सवाल शुरू ही होता है कहां से। हम Seating Arrangement की बेसिक जब डिस्कशन करेंगे, आज ही के क्लास में मैंने डाल दिया है सवाल, some people are facing inside, some people are facing outside, समझ सकते हैं, मतलब आज से ही डाल दूंगा मैं सवाल को। मतलब ये है कि अब शुरुआत में हमें चर्चा करना पड़ता है, वहीं से शुरुआत, चर्चा की शुरुआत करना पड़ता है। मतलब कि कहीं ना कहीं यहाँ पे हमें सबसे पहला पॉइंट ध्यान रखना है, डायरेक्शन का मतलब यहाँ पे क्या है, judgement of left and right, ठीक है ना, judgement of Left and right, not north east north south, ये सब की बात नहीं करना, लेफ्ट एंड राइट की बात करनी है आप, ठीक है। ये पहला पॉइंट। एंड इस चीज को जज करने के लिए क्या करना पड़ेगा, judgement of left and right कैसे करेंगे आप? अज्यूम योरसेल्फ, बहुत सिंपली क्या करेंगे आप, अज्यूम योरसेल्फ, आप खुद को एज्यूम कीजिए उस पार्टिकुलर पॉइंट पर। इससे बढ़िया तरीका नहीं हो सकता डायरेक्शन को चेक करने का, ठीक है ना। क्लियर है बात, क्लियर है? Okay Aniket, I will try to talk to you, ठीक है ना, देखते हैं अभी, पहले तो फिलहाल यहाँ पे पढ़ते हैं। सो डायरेक्शन के मामले में सबसे पहला point, judgement of left and right, and that can be done very clearly just by assuming yourself at that particular point. उस जगह पे खुद को एज्यूम करो, सबसे बेहतरीन तरीका वही हो सकता है जजमेंट को करने का। किस चीज का जजमेंट को करने का, डायरेक्शन का। मतलब एग्जाम्पल, एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल क्या है इस चीज का, एग्जाम्पल देखिएगा। मान लो एक सर्कल है यहाँ पे, क्या है, एक सर्कल है, इस पे कितने लोग बैठे हैं, मान लो बोला गया भाई आठ लोग बैठे हुए हैं, तो हम लोग क्या करेंगे, आठ लोग ऐसे कर देंगे। अब इस आठ लोग के प्रेजेंटेशन में भी क्या है, इस आठ लोग के प्रेजेंटेशन में भी कहीं ना कहीं हम इस बात का ध्यान रखना है कि हमें जब भी इवन नंबर ऑफ पीपल का बात किया जाएगा, जब भी इवन नंबर ऑफ पीपल का बात किया जाएगा तो ध्यान रखिएगा कि हमेशा दो लोग को आमने सामने बिठाएँ। अगर ऑड नंबर ऑफ पीपल का बात किया गया तब तो कोई दिक्कत नहीं, मान लो नौ बोला गया तो आठ बना दिए इस तरीके से, नाइन्थ कहीं भी एडजस्ट कर दी कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन अगर बोला गया आठ, बोला गया छह, बोला गया दस, तो हमेशा सर्कल में खासतौर पर ध्यान रखिएगा कि हमेशा आमने सामने बिठाएँ लोगों को हम, ये पहली प्राथमिकता आपको ध्यान रखनी है। दूसरी बात डायरेक्शन, यहाँ पे डायरेक्शन हमारे सामने हो चुका है, मैंने क्या बोला, हमेशा खुद को एज्यूम किया, बिकॉज आज का जमाना जो चल रहा है कहीं ना कहीं वो मिक्स्ड डायरेक्शन में चल रहा है। ये बंदा जो है वो इनसाइड देख रहा है, ये आउटसाइड देख रहा है, फिर ये इनसाइड है, ये आपका इनसाइड है, ये आउटसाइड है, फिर ये आपका आउटसाइड है, ये इनसाइड है, ये इनसाइड है, ये आउटसाइड है, तकलीफ बढ़ जाएगी आपकी यहाँ पे। अब इस सिचुएशन में हम अगर एंटी क्लॉकवाइज या क्लॉकवाइज का एक तरीका आपको हम परेशान कर दें तो बात ही खत्म हो जाएगा, समझ रहे हैं, मतलब हो जाएगा भाई मैंने कैची लगाया है, तो कोई भी कर रहा है तो कैची लगा रहा है भाई, वो आपके दिमाग पे जोर नहीं डाल रहा है, आपको कुआँ का मेढक बना रहा है, बोल रहा है भाई सब रट लो। अरे क्यों रट लो भाई, किसके लिए रट लो, समझ रहे हो। हमें यहाँ पे कॉन्सेप्चुअली स्ट्रांग रहना है, हमें क्या करना है, खुद को विजुअलाइज, खुद के दिमाग को तेज कीजिए। आप खुद को यहाँ पे एज्यूम कीजिए कि आप ही यहाँ पे आउटसाइड देख रहे हैं, then it's very easy to say कि भाई साहब ये राइट है और ये लेफ्ट है, it's very easy to say. Assume करके देखो ना आप खुद प्रैक्टिकली, भाई आप बहुत ईजी आ रहे हैं, ये तो राइट है ये लेफ्ट है, समझ रहे हैं। आप यहाँ पे खुद को एज्यूम करो कि ये बंदा इनसाइड देख रहा है, मतलब मैं इनसाइड देख रहा हूँ, तो it's very easy to say कि ये राइट और ये लेफ्ट है। ऑटो रिवीजन होता चला जाएगा, ये ऑटो रिवीजन होगा बिकॉज आप खुद को वहाँ पे एज्यूम कर रहे हो, अपने प्रैक्टिकल लाइफ में किए गए कर्मों को आप यहाँ पे इस्तेमाल कर रहे हो, वही सारी चीजें जो हर दिन आप कहीं ना कहीं अपने डे लाइफ में इस्तेमाल करते हो, उस डे टू डे लाइफ वाला प्रैक्टिकल को यहाँ पे आप कर रहे हो, बात खत्म हो गया। ठीक है, ठीक है, क्लियर है बात, ओके।
ओके, चलो। So now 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 I will move forward and I will just tell you कि ये तरीका आपको ध्यान रखना है। एक समय दिक्कत होती है बच्चों को, वो एक समय जहाँ दिक्कत होती है बताया तो वो कहाँ दिक्कत होती है। जब एरो डाउनवर्ड होगा बच्चे को परेशानी होगा, लिख लो इस बात को गारंटी, मतलब लिखना मत, मतलब कहने का मतलब है दिमाग में लिख लो। जब भी एरो डाउनवर्ड हुआ you will have to be alert भाई साहब एरो डाउनवर्ड का मतलब क्या है, नॉर्थ का उल्टा। नॉर्थ क्या होता है भाई, नॉर्थ मतलब हमारे खुद का दिशा, हम अपने खुद के डायरेक्शन को क्या कहते हैं, नॉर्थ कहते हैं, ठीक है ना, ठीक है ना, ठीक है। दैट मीन्स कि पीपल, यहाँ पे देखो, यहाँ पे अगर पीपल आर फेसिंग, मतलब people are facing north, that means कि पीपल आर फेसिंग, मतलब डायरेक्टली इस अपने खुद के डायरेक्शन को हम क्या कहते हैं, नॉर्थ मान सकते हैं। इससे फायदा क्या होता है, जो हमारा राइट है वो इसका राइट, जो हमारा लेफ्ट है वो इसका लेफ्ट है। लेकिन साउथ के मामले जब हम एरो डाउनवर्ड की बात कर रहे हैं, यहाँ पे एजम्पशंस, यहाँ पे एज्यूम करना खुद को बड़ा कठिन होता है, बिकॉज ये डायरेक्टली उल्टा है। हम इसमें भी एज्यूम कर लेंगे, इस डायरेक्शन में भी हम एंटी, यहाँ पे भी हम जाएँगे तो एज्यूम कर लेंगे खुद को यहाँ कि हाँ भाई मैं इधर देख रहा हूँ, ये राइट है ये लेफ्ट है, यहाँ भी कर लूँगा मैं, ये राइट है ये लेफ्ट है। लेकिन जब एरो डाउनवर्ड है तो दिक्कत हो सकती है, मतलब इसको साउथ बोल दीजिए आप। नॉर्थ का अपोजिट क्या हो जाएगा, साउथ, मतलब हमारा जो राइट हैंड होगा वो हमारा लेफ्ट हो जाएगा, जो हमारा लेफ्ट हैंड है वो क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। बस इस बात का ध्यान रखिएगा, जब डाउनवर्ड एरो हो थोड़ा सतर्क रहिएगा, आप आराम से डायरेक्शन को फैच कर सकते हैं। I hope you got the idea, ठीक है, okay, I hope you got the idea how to think about this thing. Direction को हम कैसे ऑब्जर्व करें, कैसे माने। मैंने एक सिंपल वर्ड लिखा है वहां पे और बिल्कुल सिंपल है, किताबी कोई वर्ड नहीं होता है, बस ये सब किताबें, किताबों से नहीं मिलेंगे आपको ये सब चीजें। Always assume yourself, always assume yourself at that particular point to face the direction of left and right, that's it, nothing else. Let's move forward towards the next two words. दो शब्द, और वो दो शब्द के जैसे और भी बहुत सारे शब्द हैं जो आपको बहुत ईमानदारी समझना चाहिए। वो वर्ड है आपका हु, विच, हुज, हु, जिसको हम रिलेटिव प्रोनाउन कहते हैं। तो यहाँ पे ये शब्द आपको दिखाई दे रहा होंगे, है ना। यहाँ पे क्या कह रहा है, some important points to remember, इसको बहुत ध्यान से ध्यान में रखिएगा दिमाग में। How the word who works, ये जो वर्ड हु है या फिर इसके साथ सिमिलर दिखने वाला वर्ड और क्या क्या मैं लिख देता हूं यहाँ पे, विच, हुज, हुम, बस। अब यहाँ पे वाइल मत जोड़िएगा, वाइल कहां पे आएगा बता रहा हूं मैं, वाइल वाला जो वर्ड है वो यहाँ पे आएगा। एंड वर्ड कैसे काम करता है इसके बारे में बता रहा हूं मैं। एंड के साथ साथ क्या आएगा मिलेगा आपको, बट भी ऐसा सिमिलर वर्ड है, वाइल एक सिमिलर वर्ड है, और साथ ही साथ एक वर्ड और भी है, कॉमा के बाद इज, कॉमा के बाद इज आपको दिखाई देगा, कॉमा के बाद इज, कॉमा इज, ठीक है ना। कॉमा इज का मतलब क्या हो जाएगा, that is also, that is also treated as you can say and, वो भी एंड की तरह काम करेगा, ठीक है ना। ये ध्यान रखिएगा, दो पॉइंट बहुत ध्यान से। अब मैं समझाता हूं कि मतलब क्या है इस चीज का है, ठीक है। आइए जल्दी से सभी लोग, हाँ, अनुज वाजपेयी कह रहे हैं सर कुआँ का मेढक नहीं, जंगल का शेर बनना है। बहुत बढ़िया यार, ठीक है ना। तो मैंने यहाँ पे कुछ वर्ड लिखे हुए हैं और उसको प्रॉपर्ली एक्सप्लेन कर दिया यहाँ पे, how the word who works, और उसके साथ सिमिलर वर्ड्स और क्या क्या है भाई वहाँ पे, विच है, हुज है, होम है, ब्ला ब्ला, इस तरह के वर्ड्स है। ये रिलेटिव प्रोनाउन की तरह काम करता है, मतलब ये हमेशा second element of the sentence से रिलेट करेगा। आपको क्या लिखा गया है, the word if used in any sentence it works like relative pronoun and this, this means, uh, it will be related with the second element of the given sentence. इस बात को मैंने हिंदी में भी यहाँ पे लिख दिया है। यह शब्द किसी वाक्य में यदि प्रयोग किया जाता है तो यह सापेक्ष सर्वनाम की तरह काम करता है। इसका मतलब है कि यह दिए गए वाक्य के दूसरे तत्व से संबंधित होगा। एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पे एग्जाम्पल भी है, A is second to the right of B. पढ़ने का तरीका भी क्या है इसका, अगर क्लू मिलता है कि A is second to the right of B who is third left of C, that means कि हु किसके लिए काम करेगा, बी के लिए काम करेगा। That means इसको पढ़ेंगे कैसे, इसको दो सेंटेंस की तरह ट्रीट करेंगे हम लोग। A is second right of B and B who is third left of C, बस ये तरीका है। Here the word who will get related with the element B, that's it. Everything is properly explained, so आपको कोई तकलीफ ना हो, इस बात का स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा ताकि आपके लिए बहुत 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 हेल्पफुल रहे, बहुत हेल्पफुल है ये चीज, ठीक है। I hope आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, ठीक है। आगे बढ़ता हूं मैं, हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी है, दोनों ही लैंग्वेज में है, किसी को परेशानी नहीं होगी इस Basic Concept को समझने में। I hope things are okay now. आगे बढ़ता हूं मैं, ठीक है, ठीक है, चलिए आगे बढ़ता हूं। सेकंड सेट ऑफ जो वर्ड हमारे पास है वो हमारे पास है एंड। एंड किस तरीके से काम करता है, तो बोला अभी जब हम सवाल करेंगे एकदम बिल्कुल बउआ सवाल से स्टार्ट करेंगे, एकदम बेसिक सवाल से स्टार्ट करेंगे क्लास को। इस पॉइंट के बाद हम सवाल पे चले जाएँगे, लेकिन इसमें उससे पहले समझिएगा इस एंड का क्या मतलब है। बोला how the word and works, ये जो शब्द एंड है ये किस तरीके से काम करता है, या फिर इसके साथ सिमिलर वर्ड बट वाइल या कॉमा is कभी नजर आएगा तो कैसे काम करता है। तो यहाँ लिखा गया है the word if used in any sentence it works like conjunction. That means कि this means it it will get connected with the first element of the given sentence. ये पहले एलिमेंट से कनेक्ट होगा, मतलब कनेक्ट करेगा आपको। एग्जांपल के तौर पे A is second right of B, बिल्कुल सेम सेंटेंस है, बस यहाँ पे एंड आ गया है। एंड किसके लिए काम करेगा, यहाँ पे ए के लिए काम करेगा। वहाँ मैंने क्या किया था, एंड को यहाँ पे, यहाँ अगर हु था तो हमने बी से रिलेट किया था, एंड है तो किससे करेंगे, ए से। मतलब इसको पढ़ने का तरीका क्या होगा, A is second right of B, फिर अब एंड, एंड के बाद इस ए को उठा के लाएँगे, कहां पे, ए को यहाँ लेके आ जाएँगे। Now A is third left of C. This is how you will always have to break those sentences in two parts, चाहे वो हुक जोड़ के रखें या फिर एंड जोड़ के रखें या फिर बट रहे, वाइल रहे, जब भी रहे, जो भी वर्ड रहे इस तरह का। तो आप अगर हु वाला ग्रुप का वर्ड है तो उसको, उसको दो सेंटेंस में ब्रेक कर दीजिएगा। अगर एंड वाला है तो भी क्या कीजिएगा, एंड बट वाइल या फिर कॉमा is, तो भी दो दो एलिमेंट, दो सेंटेंस में ब्रेक जरूर कर दीजिएगा। क्योंकि मैं भी अभी भी सवाल सॉल्व करता हूँ तो हमेशा मैं यही ध्यान रखता हूँ कि उसको दो सेंटेंस में ब्रेक कर दूँ, ताकि वो चीजें ना बिल्कुल क्लियर आपके दिमाग में आए, उसका आप अनुवाद प्रॉपरली करें, उसको अपने आराम से सेट कर पाए अपने प्लॉट पे। ठीक है, चलिए, ठीक है, क्लियर है बात।
I hope you got the idea of this basic concept. Two three points is very much important when we talk about seating arrangement, when we use to uh, uh, set the set the plinth, or you can say जब हम फाउंडेशंस की बात कर रहे होते हैं इस चैप्टर ऑफ Seating Arrangement की, तो ये दो तीन बिंदु हैं, दो तीन पॉइंट्स हैं जो बहुत बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। इसके बिना शायद हम Seating Arrangement को अच्छे से नहीं समझ पाएँ या फिर नहीं कर पाएँ। अब हम इन, इन बातों के बाद हमें बहुत ज़्यादा कठिन सवाल करने की आवश्यकता नहीं है। डे वन है आज इस टॉपिक का, तो हमारा कर्तव्य बनता है कि हम लोग बेसिक सवालों के साथ शुरुआत करें। और उतना ही बेसिक सवाल नहीं होगा, क्योंकि ये सव-, ये सेशन जो है सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे वो फ्रेशर हों या फिर बच्चे रिपीट कर रहे हों, रिवाइज, रिवाइज कर रहे हों, सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एक बहुत ही अच्छा सवाल मैं रखा हूं जहां से एक अच्छा डिस्कशन हो सकता है और जहां से इन शब्दों को, चाहे वो हु हो या एंड हो, उनको भी समझने का मौका मिल सकता है। शुरू करते हैं पहले सवाल से। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर यह रहा। हो सकता है कुछ बच्चों का ये सवाल सॉल्व भी किया हुआ हो, लेकिन फिर भी बेहतरीन सवाल है डिस्कशन के लिए। जिनका सॉल्व किया हुआ है जल्दी से फटाक से सॉल्व कीजिएगा, और जिनके लिए नया है बिल्कुल आराम से वेट करके आप भी सॉल्व कीजिए। मैं दोनों को, दोनों के हिसाब से सॉल्व करूंगा, ठीक है। ठीक है, क्लियर। निर्मल जानगीर, ऑफ कोर्स यार, बिल्कुल घर पे पहुंचेगी आपकी किताब। हंसू कह रहे हैं सर बहुत प्रॉब्लम होती है Seating Arrangement में, बहुत ध्यान से देखिएगा आप यहाँ पे, ठीक है ना। हर एक बात मैं बहुत सुकून से डिस्कस करूंगा, बिकॉज डे वन है आज Seating Arrangement का और पहला सवाल है, तो यहाँ से ग्रेजुअली कंसिस्टेंटली बने रहिएगा तो चीज़ें बहुत अच्छे समझ में आएंगी। अगर नहीं बने रहिएगा तो तकलीफ तो होगी यार, उछल कूद मत मचाइए, मतलब एक बार प्रॉपरली, ठीक है ना, रहना है। ओके, चलिए डन। आई होप कि आपने सवाल को एक बार सॉल्व कर लिया होगा। मैं शुरू करता हूं, बहुत ध्यान से डिस्कशन को सुनिएगा। सॉल्यूशन मैटर नहीं करता है, सबसे, सबसे ज्यादा मैटर करता है जब हम यहाँ पे सवाल को लेके आते हैं और डिस्कस करना चाहते हैं, जो चीजें आप तक कन्वे करना चाहते हैं उसके हिसाब से सवाल को ऑब्जर्व कीजिएगा। मैंने क्या किया सवाल में, बेसिक सवाल है और सर्कल आपके सामने ड्रॉ कर दिया मैंने, ठीक है ना, मैंने सर्कल ड्रॉ कर दिया है। स्टार्ट करते हैं यहाँ से सवाल को, ठीक है।
कितने लोग हैं भाई हमारे पास सर्कल में? आठ लोग हैं। कुल मिला के आठ लोग बोला गया, लेकिन आठ लोगों की जो दशा है, जो तरीका है, वो बताया गया यहाँ पे कि भाई A B C D E are five boys and F G H are three girls. F G H तीन लड़कियाँ हैं, A B C D E पाँच लड़के हैं, पाँच लड़के और तीन लड़कियाँ, आठ लोग हैं। एंड बोला है there are three girls sitting around, sitting together in a circle facing centre. तभी अभी पहला सवाल है तो सभी लोग कहाँ देख रहे हैं? सेंटर की ओर देख रहे हैं, ठीक है ना, ठीक है, ओके। चलिए सर्कल यहाँ पे ड्रॉ कर दिया हम लोगों ने। पाँच लोग हमारे पास है तो हमारे पास पाँच और तीन आठ लोग हमारे पास है, तो हमने क्या किया, आठ जगह यहाँ पे ड्रॉ कर लिया है, प्रॉपर डन। आगे बढ़ते हैं। चूँकि सब लोग सेंटर की ओर देख रहे हैं तो जो भी बच्चे फ्रेशर हैं उनके लिए बहुत ही सीधा सीधा पॉइंट है मेरा भाई कि जो भी बच्चे नए हैं शुरुआत में एरो ड्रॉ किया करना, ताकि वो एरो जो है आपको डायरेक्शन का सॉल्यूशन, डायरेक्शन को फेच करने में आपको मदद करे, ठीक है ना। जब जो भी बच्चे नए हैं, जो बच्चे आ, काफी उसमें अवगत हो चुके हैं इस चीज से, काफी प्रैक्टिस कर चुके हैं, अब आप एरो ड्रॉ नहीं भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, आप सिर्फ लाइन खींच के भी आपका दिमाग सेट हो चुका है, आप कर सकते हैं। लेकिन जो बच्चे नए हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप क्या करें, एरो ड्रॉ किया करें, क्योंकि मुझे नए बच्चों को भी लेके चलना है, बिकॉज उनको भी आगे चल के क्वालिफाई करना है। एकदम बेसिक से चलिए, बेसिक बेसिक से हमने ड्रॉ कर लिया। यहाँ पे पहला क्लू कह रहा है, अब देखो वनली वाले सेंटेंस का पूरे Reasoning के अंदर, पूरे मैथ्स में भी बहुत इंपॉर्टेंट है, हर जगह जब भी आप कभी पैसेज पढ़ते हैं तो वनली वर्ड का थोड़ा सा इंपॉर्टेंस रखिएगा हमेशा। यहां बोल रहा है कि A is the only boy, A is the only boy seated between two girls. हम लोग मेल पर्सन को इंडिकेट करने के लिए बॉक्स का इस्तेमाल करेंगे और फीमेल को इंडिकेट करने के लिए सर्कल का इस्तेमाल करेंगे, ध्यान रखिएगा। उसने बोला कि A is the only boy seated between two girls, और ए कौन है भाई, लड़का है, बिकॉज बोला गया A B C D E are five boys and F G F G H are three girls. That means कि हम लोग यहाँ पे क्या करने वाले हैं, यहाँ पर ए को प्लॉट करने वाले हैं और ए कौन है, एक लड़का है। हमने उसको बॉक्स से इंडिकेट कर दिया और साफ साफ कहा गया कि ए ही वो लड़का है, ए ही सिर्फ वो लड़का है जो दो लड़कियों के बीच बैठता है। ठीक, समझ में आ रही बात? दैट मींस कि circle will be drawn here, circle will be drawn here. यहाँ कौन सी दो लड़कियाँ आएँगी मुझे नहीं मालूम है, या एफ जी एच में से कौन कौन सी तीन, तीन में से कोई दो लड़कियाँ यहाँ पे बैठने वाली हैं, नहीं मालूम है कौन है, लेकिन फिलहाल हम इतना ड्रॉ करके आगे बढ़ सकते हैं। हमारे पास जो मौजूदा एलिमेंट है वो है ए, और हमेशा ध्यान रखिएगा पूरे Seating Arrangement और पजल में यही खेल होता है, जो भी मौजूदा एलिमेंट है अगर उससे जुड़ा हुआ क्लू कहीं दिया गया है तो सबसे पहले प्राथमिकता आपको उस बात को देनी पड़ेगी, आपको उस क्लू को उठा के यहाँ पे प्लॉट करना पड़ेगा, because that will be your support, the real support in passage वाला question. That means you can say seating arrangement और पजल्स, और you can say blood relation और direction distance, whatever topic you are you can say, जो भी वर्बल Reasoning के अंदर जो भी चैप्टर आते हैं उन सभी पैसेज वाले चैप्टर में, वर्बल Reasoning के चैप्टर में हमेशा जो कनेक्शन होता है जोड़ना बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। And I think you have A right now on the plot and of course you have A here in the clue as well. कहीं भी दिखाई दे पैसेज में, ऊपर में, नीचे में, कहीं भी, अब वो जो मौजूदा एलिमेंट है उनसे जुड़ा हुआ जो भी क्लू नजर आता है उसको उठा के यहाँ पे लेके आ जाओ। बोला गया A is third left of B, A जो है ना वो थर्ड लेफ्ट है, किससे, बी से, मतलब ए जो है वो थर्ड लेफ्ट है।
अब यहाँ पे एक और बेहतरीन बात, क्या बेहतरीन बात है कि ए इज अगर थर्ड लेफ्ट ऑफ बी, मतलब जब भी थर्ड बोलेगा तो समझिएगा कि दो लोग बीच में बैठने वाले हैं। किसके बीच में? यहाँ पर ए और बी का जिक्र था ना, A is third left of B, मतलब ए और बी के बीच में दो लोग रहेंगे। अगर बोला गया होता है ए इज फोर्थ लेफ्ट और फोर्थ राइट तो बीच में तीन लोग। अगर बोला जाएगा ए इज सेकंड लेफ्ट और सेकंड राइट तो बोलेंगे बीच में एक लोग। ये कॉन्सेप्ट बहुत हेल्प करेगा, खासतौर पर तब जब आप मिक्स डायरेक्शन के सवाल कर रहे होंगे तब। तो यहाँ पे बोला गया A is third left of B, that means कि अगर A third left of B है, एक और चीज सिखाता हूं मैं आपको यहाँ पे, जब भी जब भी सभी लोग एक ही दिशा में देख रहे होंगे, जब भी सभी लोग एक ही डायरेक्शन में देख रहे होंगे, चाहे वो सब लोग इनसाइड देख रहे हो या सभी लोग बाहर की ओर देख रहे हो, जब भी एक ही डायरेक्शन में सब लोग देख रहे होंगे तो सेंटेंस को आप फ्लिप भी कर सकते हैं। इसका मतलब यह है कि यहां अगर बोला गया है A is third left of B, that means कि A is dependent upon B but B is not on the plot. So if A is third left of B, that means कि B is third right of A, right of A that means कि इधर राइट हो गया आपका यहाँ पे, और आपका ए यहाँ पर है, इसके राइट हैंड साइड में दो जगह छोड़ के यहाँ पे हम क्या रखने वाले हैं, इसको बी को यहाँ प्लॉट करने वाले, बी एक मेल पर्सन हमने ड्रॉ कर दिया यहाँ पे, बात खत्म है। अब आप में से कुछ बच्चों का सवाल आ रहा होगा मन में कि सर आपने यहीं से क्यों स्टार्ट किया, आपने ए को यहां क्यों नहीं रखा, आपने को यहां क्यों नहीं रखा, आपने यहां क्यों नहीं रखा, आपने यहीं क्यों रखा? इसका भी जवाब है। इसका जवाब यह है जब भी हम सवाल का इस चैप्टर का प्रैक्टिस शुरू करते हैं, हमारे पास सबसे ज्यादा सवाल मिलते हैं सर्कल के। दूसरी बात, हमें सबसे ज्यादा सवाल शुरुआत में मिलेंगे इनसाइड वाले, और इनसाइड में क्या होता है, जब हमारे पास यहां से स्टार्ट करने से क्या फायदा होता है कि हम चैप्टर पे हमारी पकड़ अच्छी बनती है, बिकॉज हम बहुत आराम से यहाँ पे इसको बोलते हैं नॉर्थ डायरेक्शन। ये जगह क्या होता है, north direction. North direction is always treated as our own direction, that means कि to face the direction of left and right it's very easy to understand कि अगर यहाँ पे हम रखते हैं और खुद को एज्यूम करते हैं तो बहुत ईजिली हम राइट और लेफ्ट का जजमेंट कर सकते हैं। शुरुआत अच्छा हो सकता है, और शुरुआत अगर अच्छा है तो फिर तो कोई बात ही नहीं है, फिर तो आप आराम से सवाल को अपने कब्जे में ले सकते हैं। बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके से स्टार्ट किया आपने सवाल को, ए फिक्स किया, ए के हिसाब से आपने बी रख दिया वहां पे, जबकि क्लू दिया था कि A is third left of B, हमने पलट दिया उस चीज को, बिकॉज सब लोग एक ही डायरेक्शन में देख रहे हैं कि भाई B is third right of A हमने कर दिया, बाकी हमारे पास बी प्लॉट पे आ चुका है। अब जो भी क्लू ए से जुड़े हुए और साथ ही साथ ही साथ बी से जुड़े हुए भी जो क्लू मिल जाएंगे हमें, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मतलब हम आजाद हैं कि बी से जुड़ा हुआ क्लू भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहां बोला गया B is second left of E, अगर बी सेकंड लेफ्ट है ई का और बी यहां पे है, जब बी यहां फिक्स है तो सेकंड का मतलब क्या है कि एक जगह छोड़ के, और ई कौन है, एक मेल पर्सन, एक जगह छोड़ के इस साइड देख रहे हैं, तो भाई डायरेक्शन के बिना की बात कर रहा हूं मैं। अगर वहां पे बोला गया तो बी इज, हमारा डायरेक्शन मालूम भी नहीं होता हमें, तो बोलता B is second left of E, तो भी हम कहां रखते हैं ई को, यहीं रखते, बिकॉज ई एक मेल पर्सन एक जगह छोड़ के हम देख रहे हैं अगर, तो ये जगह आ रहा है और ये तो ये जगह आ रहा है, ई एक मेल पर्सन तो जाहिर सी बात है यहाँ रख नहीं सकते, दैट मीन यहीं रखना पड़ेगा। समझ रहे हैं बात? तो यहां मैंने ई को रख दिया। अब देखो यहां से मैच करा लो, B second left of E, देखो ई के सेकंड लेफ्ट में है क्या बी, ऑफ कोर्स है। तो there are so many ways to think about the clues. If you are aware of drawing the conclusion properly, that means you are going to rock in the question. समझ रहे हैं? आपको मालूम होना चाहिए कि सिर्फ एक तरीका नहीं, ये गिनती गिनना से बाहर निकलो। लोग बोलते हैं A is third right of B, count करो, बी को रखो, काउंट करो, एक दो तीन, अरे बैल बुद्धि इंसान, अरे आगे बढ़ो भैया, इक्कीसवीं मतलब दो हजार इक्कीस में चल रहे हो और अपने वही पुराने दो हजार, दो हजार पांच वाले तरीके को सिखा रहे हो और सीख रहे हो, तो गलत तरीका है ना ये। आगे बढ़ते हैं। So E is right now on the plot, B is right now on the plot and A is right on the plot. That means B से जुड़ा हुआ और भी कोई क्लू अगर मिलता है तो हम यूज कर सकते हैं। यहां कहा गया है कि, uh, uh, C is to the immediate left of B. C जो है ना वो इमीडिएट लेफ्ट है किसके, बी के, that means now C can be putted here. C जो है वो इमीडिएट लेफ्ट है किसके, बी के। उसके बाद बोला गया one of the B's neighbour is a girl, B की एक पड़ोसी लड़की है, तो भाई एक पड़ोसी तो यहाँ लड़का हो चुका है, दैट मींस एक पड़ोसी कौन है, यहाँ पे लड़की आ जाएगी। अब हमारे पास तीन लड़कियों का जगह यहाँ पे चार लड़के सेट हो चुके हैं, मतलब पांचवा लड़का यहाँ पे आके बैठ जाएगा, वो कौन है, डी है, मतलब पांचों लड़के सेट हैं बेचारे।
लड़कियों को भी यहाँ पे प्लेस करना है, लड़कियाँ कहाँ पे सेट प्लेस होंगी ये देखा जा, देखा जाता है। हमारे पास एक क्लू है जहाँ पे एफ एच का जिक्र किया गया है। एफ कौन है भाई? F is second to the right of H, who is an immediate neighbour of A. बहुत ध्यान से, ये क्लू सबसे इंपॉर्टेंट कह सकते हैं आप यहाँ पे, सबसे इंपॉर्टेंट क्लू यहाँ पे यही वाला है। क्या उसने कहा कि F is second right of H, F जो है ना वो सेकंड राइट है, मतलब एच के हिसाब से दाहिने दूसरे स्थान पे कौन है, एफ है। और उसके बाद बोला कि H who is an immediate neighbour of A, और एच जो है ना वो ए का पड़ोसी है, मतलब या तो एच यहां होगा और या तो एच यहां होगा। जहां भी एच होगा ना उसके दाहिने दूसरे स्थान पे एफ होनी चाहिए। अगर एच यहां हुआ तो दाहिने दूसरे स्थान पे बी है, मतलब एफ तो नहीं हो सकता, इसका मतलब एच यहीं पे डन होगा। और अगर यहां पे एच है that means ultimately यहां पे कौन हो जाएगा, आपका एफ हो जाएगा। यहां हमने एफ प्लेस किया, अल्टीमेटली बचा हुआ जी यहां पे आ गई, बात खत्म है, सवाल आपका सॉल्व हो जाएगा। This is the proper approach and ideology और idea that we should carry to solve the question of seating arrangement. ये बेसिक डिस्कशन हुआ सवाल का। I hope you got the idea. ठीक है, ठीक है। हिंदी में भी बिल्कुल सही सवाल है, बिल्कुल बिल्कुल सही सवाल है हिंदी में भी, कोई तकलीफ नहीं है कहीं भी। The journey आपने कहा है हिंदी चेक कीजिए, बिल्कुल हिंदी में परफेक्ट है। Three girls are sitting together का मतलब नहीं बोला गया, बोला गया कि A B C D E are five boys and F G H are three girls. इन सभी के बारे में बोला गया कि ये पूरे पांच आठों लोग जो है ना सर्कल पे साथ में बैठे हुए हैं, इनकी बात की गई है यहाँ पे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, question number second is right now on your screen and try to answer the question. यहाँ पे कुछ मिक्स किया है मैंने सवाल में, मैं इस सवाल को पहले सॉल्व किया जल्दी से। क्वेश्चन नंबर सेकंड, नहीं अभी चैंपियन मैच स्टार्ट नहीं हुआ यार, अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, अट्ठाईस तारीख से या उनतीस तारीख से स्टार्ट होने वाला है चैंपियन थ्री पॉइंट ओ। ठीक है, champion three point O is going to start from I think twenty eighth और twenty ninth, I am not, I think twenty eight से स्टार्ट होने वाला है। हाँ, क्योंकि आज से स्टार्ट नहीं करनी है, हाँ क्योंकि कल छुट्टी है, फिर तो स्टार्ट करेंगे उसको ट्वेंटी एट से, थर्सडे से क्लास शुरू होगा आपकी, गुरुवार से।
ऋषभ, आप किसी से भी स्टार्ट कर सकते हैं, मैं क्या बोल रहा हूं, किसी भी क्लू से स्टार्ट कर सकते हैं आप। पहला क्लू इज नॉट नेसेसरी। मैं बस शुरुआत इसलिए बता रहा हूं आपको बिकॉज मुझे मालूम है कि बहुमत लोग ए से स्टार्ट नहीं करते हैं, इसलिए मैंने ए से सॉल्व करना शुरू किया उस सवाल में, बिकॉज ए वहां पे पढ़ेंगे तो क्या लिखा हुआ, A is the only boy seated between two girls, तो वहां पे एलिमेंट तो सिर्फ एक ही मिल रहा है। अमूमन बच्चे चूज वैसा क्लू करते हैं जिसमें दो एलिमेंट मिल जाता है। तो मैंने उस सवाल से ये दिखाया आपको बस करके कि देखो हम अगर पहले क्लू से स्टार्ट करते हैं जहां पे सिर्फ एक ही एलिमेंट का जिक्र है तो भी सवाल सॉल्व हो सकता है, बिकॉज हमारे पास ए से कनेक्टिंग क्लू आगे दिया हुआ है। कोई दिक्कत नहीं है, किसी से भी स्टार्ट कीजिए आप, ठीक है। आइए शुरू करते हैं। सवाल नंबर दूसरा में कह रहा है कि भाई देखो सात लोग हैं इस बार, A B C D E F G are seven person sitting around a circle, लेकिन इस बार कंडीशन क्या है कि only five of them are facing centre, सिर्फ पांच लोग हैं जो सेंटर की ओर देख रहे हैं। इसका सिर्फ पांच लोग सेंटर की ओर देख रहे हैं, ऐसा मतलब यह है कि भाई कहीं ना कहीं दो लोग ऐसे भी हैं जो सेंटर की ओर नहीं देख रहे हैं। एकदम बउआ सवाल है, शुरुआत करते हैं इस, इस मिक्स वाले सवाल का शुरुआत करते हैं यहाँ से, ठीक है ना। हमारे पास कितने लोग हैं भाई, छह, सात लोग हैं। तो हम क्या करने वाले हैं, हम छह ड्रॉ करेंगे एकदम प्रॉपरली और सातवां कहीं भी एडजस्ट कर लेंगे, बात खत्म है। कहीं भी आप कर सकते हैं, यहाँ कर लीजिए, यहाँ कर लीजिए, कहीं भी कर सकते हैं आप, because odd number of people है इस बार, तो ज्यादा तामझाम है नहीं, हमें ज्यादा दिमाग नहीं लगाना इसमें, ठीक है। आइए सो शुरू करते हैं पहले क्लू से। अब देखो जब भी मिक्स डायरेक्शन का सवाल है तो you don't have that right कि आप यहां पहले से ही एरो और ड्रॉ कर लें, बिकॉज आपको मालूम ही नहीं है कौन सा बंदा कहां देख रहा है। आपको सिर्फ इतना मालूम है कि उन सात में से कोई पांच लोग इनसाइड देख रहा है और कोई दो लोग बाहर की ओर देख रहा है। तो आपकी फुल जो डिपेंडेंसी है वो कहीं ना कहीं इस चीज पे है, जो क्लू हमारे पास है उस पे है। अब जो क्लू होगा उसके हिसाब से हम काम करने वाले हैं। और एक और पॉइंट यहां मैं ऐड करूंगा कि भाई अगर कभी भी Seating Arrangement सॉल्व कर रहे हैं और मिक्स डायरेक्शन का सवाल अगर है, मिक्स डायरेक्शन का सवाल अगर है तो कोशिश कीजिए एक बार क्लू को फटाफट आप सरसरी निगाहों से चेक कीजिए, कोई ऐसा क्लू है क्या जिसमें डायरेक्शन फिक्स किया जा रहा है कि ये इनसाइड देख रहा है या ये आउटसाइड देख रहा है। अगर किया जा रहा है तो उस क्लू को पहला क्लू बनाइए आप। यहाँ तो खैर बउआ सवाल है, फिलहाल बहुत ईजी सवाल है, तो मैं पहले क्लू को पढ़ता हूँ। वहां पे इनसाइड उसमें बताया गया फेसिंग सेंटर, तो हमारे लिए बहुत अच्छा क्लू है ये वाला। क्या कह रहा है कि C is third to the left of D, that mean C is dependent upon D, that mean D will be done here. हमने डी को फिक्स किया क्योंकि भाई सी जो है ना डिपेंडेंट किस पे है, डी पे है, और बोला कि and both are facing centre, that means कि C is third to the left of D, that means कि दो जगह बाएं बाएं और इधर हो जाएगा, और ये इनसाइड देख रहा है तो भाई इनसाइड देख रहा है मतलब बाएं और इस साइड होगा, लेफ्ट साइड इस साइड हो जाएगा, और दो जगह छोड़ के हम क्या करेंगे, सी को यहाँ प्लेस करेंगे और दोनों ही इनसाइड देख रहे हैं, दैट मींस कि सी और D are facing each other. बात खत्म हो गया। आगे बढ़ते हैं, हमारे पास पहला क्लू खत्म हो चुका है। हमारा पहले क्लू से हमने जो भी बातें निकालनी थी हमने निकाल चुके हैं। सेकंड क्लू कहता है कि E is neither the neighbour of C nor D. जो ई है वो ना ही आपका डी का पड़ोसी है, यहां यहां नहीं हो पाएगा, और यहां सी का ही पड़ोसी नहीं है, दैट मींस यहां यहां भी नहीं हो पाएगा। बचा कौन सा जगह, सिर्फ ये वाला जगह, दैट मींस यहां पे हम क्या करेंगे, ई को प्लेस कर देंगे। अभी ई का प्लेसमेंट डन हो चुका है, लेकिन डायरेक्शन ऑफ ई क्लियर नहीं है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं क्या कह रहा है। हमारे पास ये पॉइंट भी क्लियर हो चुका है।
Now the one who is sitting exactly between D and F is not facing the centre. अब देखो डी और एफ के ठीक मध्य बैठने वाला बंदा, किसके किसके बीच, डी और एफ के ठीक मध्य बैठने वाला बच्चा जो होगा वो कहां देख रहा होगा, बाहर की ओर। हमारे पास डी यहां सेट है। अब इसका मतलब डी और एफ के ठीक मध्य का मतलब जगह क्या है भाई, एक जगह छोड़ के या फिर जितना भी जगह छोड़े हम ऑड नंबर प्लेस पे आना चाहिए। तो हम कहेंगे देखो यार अब डी यहाँ पे है तो हम अगर यहाँ रखते हैं डी और एफ के ठीक मध्य हमारे पास ये हो जाएगा बंदा, और डी और एफ के ठीक मध्य देखने वाला बच्चा जो होगा क्या होता है, बाहर की ओर देख रहा होगा। तो एक जगह तो मिल गया है जो बाहर की ओर देख रहा है, दूसरे को ढूंढना ही बाकी है, और कुछ प्लेसेस हमारे पास खाली हैं जहां पे लोगों को बिठाना है। अभी एफ कहाँ देख रहा है या फिर ई कहाँ देख रहा है नहीं मालूम है, छोड़ दीजिए, आगे बढ़िए। जैसे जैसे कह रहा है बस करते जाइए। The one who is sitting exactly between D and F is not facing the centre, done. Next one. Now the next clue is the most important clue I must say. क्या कह रहा है, तीन जगह खाली हैं और एक क्लू आया है, बहुत ही समझदार, बहुत ही बेहतरीन क्लू आया है। क्या कहता है आपसे, ठीक है, अब यहां समझिएगा क्या बोल रहा है। G is third right of A and is facing centre. बहुत ही अच्छा स्पष्ट तरीके से यहां पे एंड का इस्तेमाल किया गया है। अभी अभी सीखा हम लोगों ने कि एंड का मतलब होता है that it is somewhere related to the first element, है ना। क्या बोला उसने, कौन सेंटर देखेगा, मतलब जी देखेगा, ए नहीं देखेगा, because G is third left of, G is third left बोला गया ना, G is third right, sorry, G is third right of A and is facing center, that means कि कौन, तो जी, जी जो है ना सेंटर की ओर देखेगा। और दूसरी बात, दूसरा इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन ये होगा यहाँ पे कि भाई जब G is third right of A बोला गया है तो जी और ए के बीच में कितने लोग रहेंगे, दो लोग, बिकॉज थर्ड बोला गया है। अगर जी और ए के बीच में दो लोग रहेंगे, इसका मतलब जी और ए का कॉम्बिनेशन यहां तो नहीं बन सकता जी और ए, बिकॉज दो एक लोग बीच में रहेगा या तो चार लोग रहेगा, यहां नहीं हो सकता। जी और ए यहां भी नहीं हो सकता बिकॉज यहां पे भी एक लोग बीच में है या तो फिर बहुत लोग हैं, चार चार लोग हैं, तो जी और ए यहां, जी और ए यहां हो सकते हैं क्या, दो लोग बीच में मेंटेन करना, ऑफकोर्स। अगर जी और ए या फिर ए और जी यहां होता है तो दो लोग बीच में है, मेंटेन कर लेंगे हम लोग। उसमें से जी जब सेंटर की ओर देख रहा है तो जाहिर सी बात है ए यहां पे आ जाएगा और G will be here and G will be facing centre, because बोला गया है कि G is third right of A, A के दाहिने तीसरे स्थान पे जी और है और जी कहां देख रहा है सेंटर की ओर, मतलब बचा हुआ एलिमेंट जो आपका है बी वो यहां आ जाएगा। उसने साफ साफ कहा है कि one of the one of the immediate neighbour of B is not facing the centre. B का एक पड़ोसी सेंटर की ओर नहीं देखता है तो कौन नहीं देखेगा भाई, ई नहीं देखेगा, बिकॉज ए तो इनसाइड देख रहा है। अब उसने कहा था कि सात में से पांच लोग बाहर की अंदर की ओर देख रहे हैं, दो लोग बाहर देखेंगे, दैट मींस हमारे पास दो बाहर देखने वाले मिल चुके हैं, वो कौन है, ए और ई। इसका मतलब बाकी सभी लोग जिसकी डायरेक्शन तय नहीं थी, अब उसकी डायरेक्शन तय हो गई है कि बाकी लोग कहां देख रहे हैं, सेंटर की ओर। I hope you got the idea how to solve the question. So I hope you got the solution and you got the idea. एक छोटा सा आपको तरीका मालूम चला होगा, पर एक छोटा सा ना अप्रोच सीखे होंगे आप कि यार इस तरीके सवाल को सॉल्व करना है। हाँ, एक दो कमेंट आया कि सर इतना बहुत तेज, तो बहुत तेज की आवश्यकता है। When we are approaching the one day examinations, that means कि we we need to be the expectation, the expectation of examiner is also the same. भाई साहब बंदे में रफ्तार होना चाहिए, ग्रैब करने का भी और ग्रैब करवाने का भी, दोनों चीजें रफ्तार में भरी होनी चाहिए, ठीक है ना। सो राधिका शर्मा जी, class was on time, that means 7 PM से ही क्लास थी।
ये सेशन कभी स्टार्ट हुआ? अरे भाई सेशन अपने टाइम पे स्टार्ट हुआ है, ठीक है ना। चलिए ठीक है, तो अभी तो बहुत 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 लंबा फायरिंग चलेगा भाई, अभी तो पूरा सिटिंग में कम से कम सात आठ लेक्चर कम से कम करूंगा मैं, टेंशन मत लो, ठीक है ना। बहुत सवाल करेंगे अपन, समझ रहे हैं, बहुत सवाल, धुआं धुआं कर देंगे। <laughs> ठीक है, हाँ चलो। अभिषेक कह रहे हैं सर क्वेश्चन थोड़े अच्छे लेवल के डालिए। अभिषेक बस ये इतना ही मैं बोलूंगा कि भाई अभी हम लोग Seating Arrangement स्टार्ट किए हैं, समय वक्त तकाजा सब समझो ना, बेसिक इंट्रोडक्शन में हम लोग सवाल डिस्कस कर रहे हैं फिलहाल। ये वाला हमने आधे घंटे इसी बात पे चर्चा किया कि what is seating arrangement and what we need to take care of when we talk about seating arrangement. उसके बाद हमने दो सवाल ये बेसिक बेसिक किया है। अभी सवाल का लेवल मैं पहले ही बोल दे रहा हूँ, सवाल का लेवल कहाँ तक जाएगा आप वेट कीजिए, बहुत अच्छा लेवल तक जाएगा, बस कंसिस्टेंसी बरकरार रखिए क्लास में। और जिन बच्चों ने तो लाइक वाइक नहीं किया, लाइक कर दो भाई, है ना, वो सब कर दिया करो अपना, ठीक है। एक सवाल होमवर्क ले लो आप लोग, ये सवाल आपका होमवर्क, ये सवाल नंबर तीन है आपका, क्वेश्चन नंबर थ्री, ये आपका होमवर्क क्वेश्चन, बिकॉज टाइम समाप्त हो चुका है, ठीक है, तो इसको होमवर्क कर लेते हैं। ये आपका होमवर्क क्वेश्चन होगा। वैसे चर्चा मैं यहां करूंगा इस सवाल का, देखिए कहां पहुंच गए हम लोग। यहाँ सवाल में कह रहा है कि some people are facing centre and some people are facing outside, मतलब कुछ लोग आउटसाइड देख रहे हैं और कुछ लोग सेंटर की ओर देख रहे हैं। Some in which some are facing, some are facing center and some are facing outside the center. That means of course now यहां से असली में आप कह सकते हैं कि वो तो बिल्कुल इंट्रोडक्शन का दो क्वेश्चन था, अब यहां से असली में सवाल का लेवल शुरू होना शुरू हो गया, मतलब जो लेवल चाहिए एग्जाम को, ठीक है, ठीक है, okay, I hope you got the idea how to play with the questions. अभी बहुत कुछ सीखना बाकी है, ठीक है। चलिए तो चलते चलते बताता हूँ, एक और सवाल है यहाँ पे, इसको भी आप एक बार सॉल्व कर लीजिएगा। ये आई थिंक सवाल फ्लिप हो गया है, सवाल नंबर चार ये वाला है, ये आपका होमवर्क क्वेश्चन ये भी है, इसको भी सॉल्व कर लीजिएगा एक बार, बता दीजिएगा करेक्ट आंसर। दोनों सवाल को डिस्कस करेंगे हम लोग आगे, ठीक है ना, मतलब आने वाले सेशन में, मतलब परसों। कल क्लास नहीं हो पाएगी आपकी, कल बिकॉज छुट्टी है, कल आपका रिपब्लिक डे है, दैट्स वाई कल क्लास नहीं हो पाएगी, ठीक है। चलिए सो बाकी ये चैंपियन 3.0 बैच है, ये 25 से स्टार्ट नहीं हो रही है, बैच आपकी 28 या 29 से स्टार्ट हो रही है। मैं 28 लिख दे रहा हूँ, आई थिंक थर्सडे जब भी है, थर्सडे जब भी है तब से क्लास शुरू होगी। आई थिंक कितना है, 25 मंडे आज, 26 27 28, ठीक है, और 28 से क्लास शुरू होगी इसमें, ठीक है। ढाई से चार चलेगी क्लास चैंपियन 3.0। जिन बच्चों ने एनरोल नहीं किया है कर लेना भाई, बाद में मत बोलना कि सर एग्जाम आ गया आप कुछ बता दीजिए क्या करें एग्जाम में, कैसे आग लगा दें। अभी आग लगाने का तरीका यही सब है, मतलब यही सब जो बैच है ना यही आपको हेल्प करता है। और जो मैं अभी यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ ये कोई मतलब मजाक नहीं कर रहा हूँ मैं, मैं सीरियसली यहाँ पे पढ़ाता हूँ। मैं कह रहा हूँ बस एक लेवल ऑफ क्वेश्चन यहाँ पे जो डिस्कस होता है वो यहाँ नहीं हो पाएगा यूट्यूब पे, इस बात ध्यान रखिए, इसमें कोई दो मत की बात नहीं है, कोई डाउट नहीं है इसमें, ये होता है। लेकिन हाँ मैं चाहूँगा कि जो लेवल यहाँ तैयार कर लें उससे आगे हम वहाँ बढ़ा पाएंगे। जितना बेहतरीन आप यहाँ रहेंगे उससे बेहतर हम वहाँ लेके जा पाएंगे, ठीक है ना। चलिए ठीक है, चलो thank you so much, bye bye, take care, study well, blessings. But उससे पहले बैंक महापैक ध्यान रखिएगा। अभी बैंक महापैक में एनरोल करने का मतलब है कि अपने आप को, अपने वैलिडिटी को आप डबल कर सकते हैं, बिकॉज अभी जो चल रहा है डिस्काउंट वो काफी बेहतर चल रहा है। तो बैंक महापैक के अंदर भी चैंपियन थ्री पॉइंट मिलेगा आपको, लेकिन आरबीआई वाला बैच ध्यान रखिएगा, आरबीआई बैच जो है वो अलग से, बैंक महापैक में नहीं है आरबीआई बैच। तो उस बैंक महापैक के अलावा है आरबीआई, जिनको जो भी लोग एलिजिबल हैं, तीन सौ बाईस वैकेंसी है, एक अलग ही जॉब है यार, एक बहुत अच्छा जॉब कह सकते हैं आप, मतलब बैंकिंग सेक्टर में सबसे बेहतरीन जॉब अगर कुछ है तो वो है आरबीआई ग्रेड बी। अगर आप एलिजिबल हैं तो बिल्कुल भरना चाहिए। Reasoning साठ नंबर है अकेले और अस्सी नंबर जीए है, समझ रहे हैं, जिनका भी पकड़ करंट अफेयर्स पे अच्छा खासा है। एक मार्च को एग्जामिनेशन है, मतलब काफी टफ समय है अभी, वहां से आप लगातार पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है ना। इस कोड का इस्तेमाल कर लीजिएगा आप मैक्सिमम डिस्काउंट ग्रैब करने के लिए, U one double eight, this code will let you get the maximum discount, है ना। तो ये यू वन डबल एट इसका इस्तेमाल करके आप, अ, अपना महापैक अगर ले रहे हैं आप तो डबल कर सकते हैं वैलिडिटी को, और अगर आप, अ, कोई बैच ले रहे हैं तो उसका वैलिडिटी डबल हो जाएगी, ध्यान रखिएगा। अगर मान लो आरबीआई का बैच भी लेते हैं तो उसका वैलिडिटी डबल हो जाएगा। चैंपियन थ्री पॉइंट इंडिविजुअल ले रहे हैं तो अभी के ड्यूरेशन में तो आपका क्या फायदा होगा, डबल वैलिडिटी हो जाएगा, और ये आज तक के लिए ही है, ध्यान रखिएगा। और बाकी अगर बैंक महापैक लेते हैं उसका भी वैलिडिटी डबल हो जाएगा। तो ये बड़ा अच्छा सुविधा है अभी फिलहाल, एक ड्यूरेशन होता है ना भाई, अभी तो अभी ऑफर है, रिपब्लिक डे हर जगह चल रहा है, तो यहाँ भी चल रहा है अड्डा में भी, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं आप, ठीक है। चलिए <clears throat> thank you so much, bye bye, take care, study well, blessings, and मिलते हैं, अ, परसों ठीक शाम सात बजे, और अभी मिलूंगा साढ़े आठ बजे, बात करूंगा आरबीआई के बारे में, ठीक है, बाय बाय।